सो, नमस्ते दोस्तों, और इस वीडियो में जो डी हैशिंग और डंपिंग की है, मैंने इंजेक्टेबल्स यूआरएल्स निकाल लिए हैं, जो कि लास्ट लेसन में आपको बता दिया था कि इंजेक्टेबल यूआरएल्स तक कैसे आपको निकालना है, वहाँ तक अपनी क्लास हो चुकी थी। अब हमें इंजेक्टेबल को डंप करना है, ठीक है। अब इसे हम डंप कैसे करेंगे ये मैं आपको इस वीडियो में पहले बताऊंगा, ठीक है ना। तो अब देखो, डंपिंग के लिए मैंने यहाँ पे जो इंजेक्टेबल यूआरएल्स लिए हैं वो लास्ट लेसन से अलग है, क्योंकि ये मैं कोर्स की ये जो वीडियो है वो मैं दोबारा रिकॉर्ड करके डाल रहा हूँ आपके लिए, क्योंकि लास्ट वीडियो में कुछ लोगों को इशू आ रहा था कि उनको समझ नहीं आ रहा था, थोड़ा फास्ट था वीडियो, तो मैं ये अच्छे से समझा के कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास दूसरे इंजेक्टेबल यूआरएल्स हैं, कुछ ही यूआरएल्स हैं, ज़्यादा नहीं है, इंजेक्टेबल पंद्रह ही है मेरे पास। अब मैं क्या करूँगा, इनको डंप करूँगा। अब इनको डंप करने के लिए आपको करना क्या है, जितने भी इंजेक्टेबल यूआरएल्स आपको दिख रहे हैं इन सबको पहले तो सिलेक्ट कर लो, ठीक है। मैंने क्या कर लिया, सबको सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नीचे में सर्च कॉलम्स का एक है, ये कभी-कभी नहीं भी दिखता है, अगर ऐसा दिखेगा तो प्लस साइन पे क्लिक कर लीजिएगा तो फिर ये दिखेगा। अब इसमें ईमेल और पासवर्ड को सिलेक्ट कर लेना है आपको। अगर आपको यूज़र चाहिए तो वो भी कर सकते हो, बट एडमिन चाहिए तो भी, बट हमें वो सब नहीं चाहिए, हमें ईमेल पासवर्ड चाहिए ताकि हम जो है क्रैकिंग कर सके प्रीमियम अकाउंट की। और सारे प्रीमियम सर्विसेज लगभग ईमेल पासवर्ड का कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं, कुछ कुछ यूज़र और पासवर्ड का यूज़ करते हैं, तो अपने अकॉर्डिंग आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे कॉलम चाहिए, डेटाबेस चाहिए। चलिए, इतना करने के बाद आपको सीधा स्टार्ट पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे थ्रेड को 30 से 100 कर सकते हैं। यहाँ पे थ्रेड का मैंने मतलब बताया हुआ था पिछले वीडियोस में, यहाँ पे मैंने इसको थ्रेड को 100 कर दिया, ठीक है। और इसको ध्यान रखिएगा पूरे को सिलेक्ट कर लेना आपको, सिलेक्ट ऑल भी आप कर सकते हैं राइट क्लिक करके। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है, बस स्टार्ट पे क्लिक करते ही ये इसको क्या करेगा, डंप करना शुरू करेगा। चलो हम स्टार्ट पे कर देते हैं और उसके बाद हमें सबके जो डेटाबेस है वो प्रोवाइड करेगा। ये सारे इंजेक्टेबल यूआरएल्स हैं, ठीक है। चलिए ये हमें डेटाबेस दे रहा है, ओके ठीक है, यहाँ पे हमें दे रहा है। और अब हमें जैसे ये सब मिल गए, देखो जैसे हमारे को सब मिल गया लगभग, यहाँ पे डेटाबेस मिल गए, यहाँ पे देखो ये वाला। अब देखो अब इसमें हमें को ईमेल और पासवर्ड वाले सारे रोज मिल गए हैं। जो भी ये इन्फेक्टेड वेबसाइट्स हैं इनमें सब में एसक्यूएल इंजेक्शन वल्नरेबिलिटी है, जिसके थ्रू हम डेटाबेस हैक कर रहे हैं एक तरह से। और डेटाबेस में से क्या निकालेंगे, यूजर नेम पासवर्ड्स, ठीक है। अब यहाँ पे गाइज हमारे को वो सारे लिंक्स मिल गए जिसमें ईमेल पासवर्ड्स या फिर यूजर नेम पासवर्ड, मैंने ईमेल पासवर्ड सेलेक्ट किया था यहाँ पे, तो यहाँ ईमेल पासवर्ड, ईमेल और पासवर्ड्स अवेलेबल है किसी किसी टेबल में, किसी ना किसी टेबल में अवेलेबल है। अब देखो जैसे ये वेबसाइट है आई एन जी वाई जो भी है, इसमें क्या है, आ, कौन सी मेथड यूज़ की इसने, my S Q L union error method use किया माई एस क्यू एल यूनियन, और इसी से ये डेटाबेस हैक करके आपको दे रहा है। ध्यान रखिएगा माई एस क्यू एल यूनियन वाले जितने वेबसाइट्स होंगे उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको मिलने के चांसेस होंगे ईमेल पासवर्ड, और उसके पासवर्ड डी हैश भी करना आपके लिए ज़्यादा ईजी होगा।
Compare to my SQL error वाले जो वेबसाइट्स होंगे, ठीक है। तो यूनियन वाले हमें मिले, और इसमें देखो यार ईमेल आईडी, ये सर्च में ईमेल लिखा हुआ है, यानी इसमें ईमेल आईडी कितने आपको मिल सकते हैं, तैंतीस हज़ार सात सौ सैंतीस। और टेबल कौन सा है, ये आई जिन की जो भी है डॉट यूजर्स, ये इसका कौन सा है, ये इसका ये कॉलम, कॉलम जो होता है, या फिर आप टेबल, टेबल को पहले आप एक्सपेंड करोगे, टेबल हमारा ये यूजर्स है और इसमें ये कॉलम है, ठीक है ना। ये यूजर्स नाम के टेबल के अंदर में 33,737 आपको ईमेल आईडी देगा और 33,737 Passwords देगा। काफ़ी ज़्यादा होते हैं, काफ़ी ज़्यादा। तैंतीस हज़ार की लिस्ट आपको कॉम्बो लिस्ट बनेगी, इसमें से कुछ अगर फालतू भी गए तो तीस हज़ार पच्चीस हज़ार तो मिलेंगे कम से कम, ठीक है। ये आ गए। अब दूसरे लिंक ये देखो, इसमें सिर्फ क्या है, दूसरे लिंक में सिर्फ पासवर्ड है, वो भी सिर्फ कितने है, सिर्फ दो, हमारे किसी काम का नहीं है। तीसरा लिस्ट देखो, जितने ज़्यादा रोज़ रहेंगे उतने ज़्यादा ईमेल पासवर्ड मिलने के हमारे चांसेस रहेंगे, इसलिए मैक्सिमम रोज़ ट्राई करने हैं। अब इसमें देखो सर्च ईमेल कितने मिलेंगे, ईमेल फॉर्म डॉट एजेंसी जो हमारी टेबल होगी, जो हमारी कॉलम होगी, तो उसमें 42 और बाकी इसमें पासवर्ड सिर्फ 6 मिल रहे हैं, तो ये भी बेकार है। यहाँ नीचे आओ, ये सब मतलब इसमें फिर कम होते जा रहे हैं, मतलब सब बेकार है। कुछ कुछ इसमें आपको ज़्यादा वाले मिलेंगे, सबसे टॉप पे वैसे यूजुअली हाई वाले होते हैं। अब देखो इसमें तैंतीस हज़ार कुछ हैं, ये तो लॉटरी है। अब इस यूआरएल को सिंपली क्या करना है, मुझे डंप करना है, मुझे इसमें तैंतीस हज़ार मिलने वाले, तो इसको सिलेक्ट कर लेना है आपको, ठीक है, और गो टू डंपर इस पे जाना है, ठीक है ना, गो टू डंपर। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी शायद मेरा एक पहले से इंस्टेंस होगा, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ, पहले से आपको इंस्टेंस से क्रिएटेड था। अब आपको सिंपली एक इस पे यूआरएल पे क्लिक कर देना है, जो यूआरएल आप चाहते हैं जिसके पासवर्ड और ईमेल निकालने, और गो टू डंपर पे करना है और न्यू डंपर इंस्टेंसेस पे क्लिक कर देना है, सिंपल। अब देखो ये न्यू डंपर इंस्टेंस स्टार्ट कर देगा, ठीक है, स्टार्ट हो गया बस। अब इसको आप मैक्सिमाइज कर दीजिए, थोड़ा बड़ा दिखेगा यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे यूजर्स नाम की क्या है, ये यूजर्स नाम का टेबल आपको मिल गया। देखो डेटाबेस कौन सा है, आईजिंक्स ऐसे करके, इसमें टेबल कौन सा है, यूजर नाम का। अब इस टेबल के अंदर में ईमेल और पासवर्ड्स जो होंगे, इस ये जो यूजर, ये जो डेटाबेस है आईजिंक्स करके, इसके अंदर में तुम्हारे को क्या मिला, ये टेबल मिला यूजर्स। अब यूजर्स के अंदर में हमें कॉलम्स मिलेंगे यूजर नेम पासवर्ड्स वगैरह के, और उसके अंदर हमें डेटा मिलेगा। इसी तरह का पूरा हायरार्की होता है एसक्यूएल में, माईएसक्यूएल डेटाबेस का ऐसी हायरार्की होता है। सबसे पहले डेटाबेस होती है, फिर उसका टेबल होता है, फिर कॉलम होता है, कॉलम से हम डेटा निकालते हैं, ठीक है। हमें यूजर्स मिल गया, अब इसके हमें कॉलम चाहिए तो गेट कॉलम्स पे क्लिक कर दो, सिंपल। उसके बाद वेट करो, ये कॉलम्स निकाल के दे देगा। देखो कॉलम्स में क्या क्या तुम्हें मिल सकते हैं, user ID, name, email, password, date रे, डेट रजिस्ट्रेशन की, डेट लॉगिन की, आईपी नंबर, लॉगिन स्टेटस, सब कुछ मिलेगा। तो यहाँ पे हमें सब कुछ नहीं चाहिए, हमें जो काम का है हमें बस वही निकालना है, हमें फालतू का ज्ञान नहीं चाहिए इसमें से, हमें ईमेल पासवर्ड चाहिए। तो भाई ईमेल पासवर्ड निकालते हैं यार, तो ईमेल पासवर्ड पर टिक मारो, सीधा टिक मारो और डंप डेटा पर क्लिक करो, इसके अंदर का डेटा यहाँ निकल के शो होने लगेगी, ठीक है। किसी किसी के नहीं निकलेंगे तो परेशान नहीं होना, फिर इसको बंद कर देना और दूसरा यूआरएल चूज करना, फिर उसको डंप करके कोशिश करना, ठीक है। ज़रूरी नहीं है सारे डेटाबेस में ईमेल पासवर्ड मिलेंगे ही मिलेंगे, ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना। और एक ही टेबल के अंदर होने चाहिए ये कॉलम्स, यूज़र नेम और पासवर्ड या ईमेल पासवर्ड का, तभी वो फेच करके ये आपको देगा, वरना आपको यहाँ एरर देगा नीचे में, ठीक है ना। तो गाइज यहाँ मुझे ईमेल पासवर्ड मिल गया, मैं डंप डाटा पर क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे ही मैंने डंप डेटा पर क्लिक किया, ये भाई साहब ने मुझे डंप करके देना शुरू कर दिया। और ये देखो तैंतीस हज़ार सात सौ सैंतीस ईमेल पासवर्ड को ये डंप कर रहा है। और ये पासवर्ड देखो हैश्ड पासवर्ड है, तो इसको हमको डी हैश करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो गाइज यहाँ देख रहे हैं आप कैसे निकल के आ रहा है सब कुछ, कमाल का है ना। तो अब थोड़ी देर आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है डी हैश, सॉरी डंपिंग में, क्योंकि बहुत ह्यूज लिस्ट है। मुझे लगता है तीन चार घंटे भी लग सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो हमें अब वेट करना है, कुछ आगे बढ़ता है, कुछ ऐसे करता है, तो फिर मैं आपको बताता हूँ आगे। अब जैसे ये पूरा डंप हो जाएगा फिर हम इसको डी हैश करेंगे और देखेंगे किस तरीके से हमारे को प्लेन टेक्स्ट में पासवर्ड और ईमेल का हमारा कॉम्बो तैयार हो जाएगा। तो इसको पूरा हम डी हैश करने के लिए पहले हम इसको पूरी तरीके से डंप होने देते हैं और फिर डी हैशिंग पे आते हैं, ठीक है। सो गाइज यहाँ डंपर इंस्टेंस में आपने देखा ये जो यूज़र नेम यानी कि ईमेल और पासवर्ड पूरी तरीके से इसने डंप कर दिया है हमारे डेटाबेस से, ये ईमेल और ये पासवर्ड्स। टोटल आप देखिए 33,737 ईमेल पासवर्ड्स डंप किए हैं। और सारे जो ये पासवर्ड्स हैं ये दिख रहे होंगे आपको, ये सारे इनक्रिप्टेड हैं। और सबसे पहले अगर आपको इनक्रिप्टेड पासवर्ड मिलता है तो यहाँ पे देखो दो सिनेरियो है, आपको ये पासवर्ड प्लेन टेक्स्ट में भी मिल सकता है, तो आपके लिए वो बहुत ही अच्छी बात है, आपको डिक्रिप्ट या डी हैश नहीं करना पड़ेगा। बट यहाँ पे अगर हैश्ड पासवर्ड मिलता है या इनक्रिप्टेड मिलता है तो आपको उसको डी हैश करना पड़ेगा प्लेन टेक्स्ट में, तब जाके आप किसी चेकर या फिर ओपन बुलेट या स्टॉर्म में आप उसको यूज करके और कॉम्बो की तरह यूज़ कर सकते हैं और आप चेकर चला सकते हैं और हिट्स ले सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक और बात जाननी है आप सबको, ज़रूरी है, ध्यान से सुनिएगा कि यहाँ पे जो पासवर्ड मिलते हैं ज़रूरी नहीं है कि सारे पासवर्ड क्रैक हो जाएं। बहुत सारे ऐसे पासवर्ड्स हैं जो काफ़ी कॉम्प्लेक्स एन्क्रिप्शन का यूज़ करते हैं और उनके हैश को ब्रेक करना काफ़ी मुश्किल होता है। तो इट्स नॉट नेसेसरी कि ऑलवेज आपका पासवर्ड क्रैक ही होगा, ठीक है। हाँ, मैं मोस्ट ऑफ द टाइम आपको जो है वो पासवर्ड क्रैक कर सकता है, जो टूल आपको मैंने एक फाइंड में हैश दिया और इस वीडियो में मैं आपको एक और टूल बताऊंगा नया, उससे भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हैशिंग को डी हैशिंग करने के लिए, हैश को डी हैश करने के लिए सबसे पहले आपको पता करना है कि ये जो हैश है वो किस टाइप का हैश है, ठीक है। तो पहले तो हम इसको एक्सपोर्ट कर लेते हैं इस डेटा को। तो यहाँ पे एक्सपोर्ट बटन पे क्लिक करना है आपको और एक्सपोर्ट करने के बाद आपको चूज करना है प्लेन टेक्स्ट में चाहिए मुझे, ठीक है। आपको कस्टम सेलेक्ट करना है और बाकी जो इसमें है वो वैसे ही रहने देना है। ये सेम टू सेम आपके रिप्लेसेस लाइंस ये सब कुछ डिफॉल्ट रहने देना है आपको और उसके बाद स्टार्ट पे क्लिक करना है। अब आप गाइज स्टार्ट पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपसे ये फाइल नेम पूछेगा कि आप किस फाइल से आ, करना चाहते हैं। मैंने यहाँ पे फाइल नेम दे दिया फाइनल फाइनल कॉम्बो, ये मैंने फाइल नेम दे दिया, फाइनल कॉम्बो, ये मेरा फाइनल कॉम्बो है और इसको डेस्कटॉप पे हम सेव कर देते हैं, एक्सपोर्ट कर देते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा है तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग रहा है। अगर कम होंगे कॉम्बोज, यूज़र नेम पासवर्ड या ईमेल पासवर्ड, मैं आपको रिकमेंड करूंगा ईमेल पासवर्ड निकालें, यूज़र पासवर्ड नहीं, क्योंकि काफ़ी सारे websites email password combination use कर सकते हैं। यहाँ पे आप यूज़र आईडी और पासवर्ड भी ले सकते हैं उन वेबसाइट्स के लिए, उन प्रीमियम सर्विसेज के लिए जो लॉगिन के लिए यूजर नेम और पासवर्ड का यूज़ करते हैं, ईमेल का यूज़ नहीं करते। तो फिर आप उनका जो है चेकर लेके आप उस पर चला सकते हैं, तो यूजर नेम पासवर्ड मिलेगा, उससे लॉगिन कर सकते हैं। But most of the websites premium services क्या करते हैं, यूजर नेम पासवर्ड नहीं लेते, ईमेल पासवर्ड लेते हैं। तो अब हम क्या कर रहे हैं, हम सिंपली इसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं जो हमारा डंप्ड डेटा है। तो देखा काफ़ी फास्ट हो रहा है, आरडीपी का कमाल है ये, आप बिना आरडीपी के भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप आरडीपी की ज़रूरत पड़ती है। क्रैकिंग में आरडीपी इंपॉर्टेंट ही है, मस्ट, ऐसा ज़रूरी नहीं है गाइज। आरडीपी सिर्फ स्पीड के लिए होता है और कुछ भी नहीं, आप नॉर्मल सिस्टम पे भी काम कर सकते हैं, टाइम ज़्यादा लग जाएगा। ठीक है, चलिए हो गया यहाँ पे। अब क्या करते हैं, ये हमारा हो चुका। अब मैं इसको डेस्कटॉप पे देखता हूँ जो हमारा सेव हुआ है, ये रहा फाइनल कॉम्बो सेव हो चुका है हमारा। इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लेते हैं और ये लाइंस को रिमूव कर देते हैं, ये अनवांटेड लाइन्स है, ये रिमूव हो गया। चलिए ये रिमूव हो गया हमारा ईमेल पासवर्ड। अब इसे हम सेव कर देते हैं। अब देखिए गाइज यहाँ पे अब ये जो हैश्ड पासवर्ड है, हमें ये पहले पता करना पड़ेगा कि ये हैश किस टाइप का हैश है। ठीक है, तो इसको पहले कोई सा भी एक हैश आप सिलेक्ट करके कॉपी कर लीजिए। मैंने कॉपी कर लिया यहाँ पे, इसका हैश टाइप पता करना है। Most of the hash passwords जो होते हैं M D five S H A होते हैं और वो इजी टू क्रैक होते हैं। बट अगर कोई और हैश होता है कॉम्प्लेक्स इंक्रिप्शन, तो वहाँ पे हो सकता है आपको क्रैक करना मुश्किल हो, तो उसके लिए आप फिर नेक्स्ट वेबसाइट पे जाएं, उसके डेटा को डंप करें, फिर उसको निकालें, फिर वैसे वैसे ट्राई, आपको ट्राई करते रहना है। ऐसा नहीं है कि एक नहीं हुआ तो मतलब वो होगा ही नहीं, अब, अब तो भाई हुआ ही नहीं, ऐसा नहीं करना है। और हम अपने आरडीपी के अंदर में ही ओपन कर लेते हैं, कोई इशू नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए ये रहा, ओके, यहाँ नोटपैड प्लस प्लस का खुला था, बंद कर दिया। ये हमने इस वेबसाइट को यहाँ डाला और इसको ओपन किया। अब जो है हम अपने हैश को फिर से कॉपी कर लेते हैं और आइडेंटिफाई करते हैं कि हैश हमारा किस टाइप का हैश है। ठीक है, ये वेबसाइट आपको बता देगा, ठीक है, कि कौन किस टाइप की हैश फॉर्मेट है, किस टाइप की इंक्रिप्शन है। तो हमने कॉपी कर लिया और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ और एनालाइज पे क्लिक करता हूँ। देखिए एनालाइज पे क्लिक करते हैं यहाँ पे ये दिखा रहा है हैश टाइप MD5 और MD4, यानी ये MD5 या MD4 hash format है, जो जनरली जितने भी अब लेटेस्ट पासवर्ड मैकेनिज्म है उसमें MD5, MD4 का यूज़ नहीं होता है, क्योंकि वो इजी टू क्रैक, उसकी काफ़ी बड़ी डेटाबेस बन चुकी है। बट बहुत सारी वेबसाइट्स एज यूजुअल जो है पहले की बहुत पुरानी वेबसाइट्स बहुत सारी अभी भी ये फॉर्मेट यूज़ करती है। और देखिए इस वेबसाइट पे अगर इस टाइप के हैश फॉर्मेट्स हैं, हैश इनपुट जो होते हैं M D five S H A one, S H A two fifty six, बीक्रिप्ट, इनको ये पता करके बता सकता है ये सारे भी, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमें पता चल गया एम डी फाइव है या फिर एस एच ए, अगर पता चल गया तो अब हम खुश होना चाहिए हमें, क्योंकि M D five easy to crack है। हमारा कॉम्बो लिस्ट तैयार है, ठीक है, बट ये इनक्रिप्टेड है। अब हम इसे डिक्रिप्ट करेंगे यानी अनहैश करेंगे। अब इसके लिए क्या करेंगे, आपको मैंने एक टूल ऑलरेडी दिया था फाइंड my hash, आप उसका यूज कर सकते हैं, या फिर एक और टूल है जिसको कि मैं वीडियो प्लेयर के नीचे एम्बेड कर दूंगा। ये टूल का नाम है, आपको मैं दिखा देता हूँ, हैश टूल। हैश टूल में जाएंगे तो ऑनलाइन रिवर्स हैश टूल, ठीक है, इस टूल का नाम है ऑनलाइन रिवर्स हैश टूल। आपको इसको सिंपली ओपन करना है। ये पूछेगा using at your own risk, बिल्कुल भाई हम अपने रिस्क पे यूज कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा, यहाँ पे आपको ओके दिखेगा, इस ओके को प्रेस कर देना है। उसके बाद मेन्यू मेन्यू पे जानी है और स्टार्ट फ्रॉम फाइल पे क्लिक करना है, और उसके बाद सेट आइडेंटिफ डिलिमिटर जो है इसको आप वैसे ही रहने दीजिए और ओके पे प्रेस कीजिए। ओके प्रेस करने के बाद यहाँ फिर से आपको अब फाइल सेलेक्ट करनी है कि कौन सी कॉम्बो की फाइल आपको सेलेक्ट करनी है, ठीक है। तो मेरे पास जो मेरी कॉम्बो लिस्ट है, फाइनल कॉम्बो कहाँ गई, ये रही फाइनल कॉम्बो। मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ फाइनल कॉम्बो को और ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। ये रहा, ओपन कर लिया। अब देखिए ये क्या हो गया, फाइनल कॉम्बो इसमें आ गया टोटल 33,736। और देखिए गाइज इसने 32 हैश को डी हैश कर दिया है, 32 टोटल 32 में से 32 इसने फाइंड कर लिया है। और भी ये धीरे धीरे फाइंड करेगा, जरूरी नहीं है सारे फाइंड कर ले, बट मैक्सिमम आपको फाइंड करके देगा, क्योंकि एम डी फाइव है मैक्सिमम पासवर्ड लिस्ट। तो हमें वेट करना पड़ेगा जब तक ये टोटल 33,736 पासवर्ड्स को ये डी हैश ना कर दे। इसमें काफ़ी टाइम लगेगा क्योंकि काफ़ी बड़ी लंबी लिस्ट है। तो मैं वेट करता हूं और मैं फिर आता हूं यहीं पे जैसे ये डी हैशिंग कंप्लीट कर देता है। सो गाइज दोपहर से शाम हो गई और अब जाके ये कंप्लीट हुआ है। इसने डी हैशिंग कर लिया। ये टूल तो काम कर रहा है अच्छे से, फाइंड में हैश भी करता है, बट ये भी काम कर रहा है, अच्छा टूल है ये। इसने टोटल 24,321 हैशेस को अनहैश किया है 33,000 में से। इनफ है, काफ़ी है, 72% इसने अनहैश किया। ये देखो ये आ चुका। मैं तब से इसको लगा के छोड़ा था मैंने आप सबके लिए वीडियो बनाने के लिए, वरना वीडियो तो ऑलरेडी बन चुकी है इस पर। ये एक्सप्लेन एक्सप्लेन करके सॉरी वापस से वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ आप सबके रिक्वेस्ट पे, आप सबने बोला था इसलिए। तो ये हो गई अनहैशिंग, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ पे ओके कर देता हूँ। अब देखो इसको सेव कैसे करना है। फिर से यहाँ पे आपको मेन मेन्यू में जाना है और यहाँ पे सेव टू फाइल का एक ऑप्शन है, सेव टू फाइल पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, हैश टेक्स्ट। अगर आप ऐसे सेव करते हो तो एक साइड में हैश आएगी और उसकी टेक्स्ट यानी कि उसकी अनहैश वैल्यू आएगी। हमें ऐसा नहीं करना, हमें ईमेल और अनहैश वैल्यू चाहिए। तो टेक्स्ट को तो टेक्स्ट ही छोड़ देना और यहाँ हैश के जगह क्या लिखना है, देखो यहाँ लिखा हुआ है यूज this tags. Hash का मतलब हैश वैल्यू, टेक्स्ट का मतलब डिक्रिप्टेड टेक्स्ट, सर्विस का मतलब सर्विस नेम और डेटा का मतलब यूजर नेम, ईमेल, कुछ भी। तो हमारे पास ईमेल था तो ऑब्वियसली हम डेटा वाली टैग को यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं क्या कर देता हूँ, हैश को यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ लिखा हुआ, और यहाँ डाल देता हूँ डेटा, ठीक है। सिंपल है बहुत सारा, ये कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब ये भी कर सकते हैं और in your list replace found, delete found, delete not found, ये सब कर सकते हैं। तो ये सब जो है आप कर सकते हैं। अगर डिलीट नॉट फाउंड वाले हैं तो उसको आप डिलीट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट यहाँ पे हमें फ़िलहाल डेटा सिर्फ यूज़ करना है। डेटा यानी ईमेल एड्रेस और हमारा जो पासवर्ड है, बस ये आ गया। हमें उसको क्या करना है, सेव कर देना है। तो हमने यहाँ डेटा कर दिया और यहाँ टेक्स्ट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे ओके, ओके पे प्रेस आपको करना है। ओके पे जैसे ही प्रेस करेंगे ये आपसे पूछेगा सेव करने के लिए, ठीक है। ये देखो सेव करने के लिए आ गया। मैं यहाँ पे कर देता हूँ डी हैश्ड, मैं यहाँ पे इसका नाम दे देता हूँ डी हैश्ड कॉम्बो, ठीक है। रेडी अपना डी हैश्ड कॉम्बो और सेव कर देते हैं, बस हो गया। अब ये देखो यहाँ पे ये ग्रीन कर्सर ये जा रहा है, जा रहा है, सेव कर रहा है, क्योंकि बहुत ही बड़ी लिस्ट थी तो सेव करने में भी इसको टाइम लग रहा है, क्योंकि छोटा सा टूल है तो जितना बेचारा कर सकता है कर रहा है, ठीक है गाइस। तो ये आपकी डी हैशिंग कंप्लीट हो गई, सक्सेस, ओके कर दिया। अब ये डी हैश कॉम्बो वाली फाइल को मैं नोटपैड प्लस प्लस में ओपन करके आपको दिखाऊंगा। तो ये देखो ये हो गया, ये पहले वाली फाइल हटा देता हूँ। ये देखो ये सारे डी हैश कॉम्बोज हैं, कितने सारे लिस्ट हैं, ये देखो टोटल काफ़ी सारे, काफ़ी सारे हैं यहाँ पे डी हैश कॉम्बोज, आप देख सकते हैं सारे हमारे डी हैश हो चुके हैं। और इतने सारे कॉम्बोज को हम यूज़ करेंगे फिर अपने चेकर्स में, या फिर हमारा जो भी ओपन बुलेट या फिर स्टॉर्म जो भी है उसके स्टॉर्म वगैरह के भी बहुत सारे जो हैं आपको ग्रुप सपोर्ट में मिल गया होगा, जो एडमिन अभी सपोर्ट में है वो उसने दिया होगा, और आपको और भी चीज़ें जो हैं काफ़ी सारे ग्रुप में मिलती रहती हैं। तो ग्रुप को भी आप ग्रुप में भी अपडेट रहना है और देखते रहना है। And guys next lesson already uploaded है, तो नेक्स्ट लेसन की तरफ आप जाइए और देखिए क्रैकिंग, उसमें मैंने सिंपल बताया है कि अब बस आपको ये कॉम्बो और प्रॉक्सी लोड करने हैं, कॉन्फ़िग सेलेक्ट करना है जिस अकाउंट का, क्रैक करना है और उसके बाद स्टार्ट कर देना है, बस सिंपल। सारा गेम जो है कॉम्बो और कॉन्फ़िग का ही है। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में।